तो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस वाले रोबोट जिनको इंसानों ने बनाया था ताकि वो उनके काम को आसान कर सके, पर अचानक से ही उन सभी रोबोट में से एक ऐसा रोबोट निकल कर आता है जो कि अपने सिक्योरिटी सिस्टम को बाईपास करने के बाद इंसानों के ऊपर ही खतरा बन जाता है। जिसके बाद उसने इंसानों और रोबोट के बीच में एक ऐसी जंग का ऐलान कर दिया था जिस जंग के दौरान लगभग 10 करोड़ लोग मारे जा चुके थे। और तब सरकार फैसला करती है कि वो एक अलग डिपार्टमेंट को बनाएगी जो कि इन रोबोट को जान से मारने का काम करेगा। तो कहानी की शुरुआत में हमें एक न्यूज़ के जरिए बताया जाता है कि एक कंपनी ने एक बहुत अच्छे रोबोट को बनाया था ताकि वो इंसानी जीवन को सुधार सके, पर अचानक से ही उस रोबोट के अंदर डिफेक्ट आ गया है। उस रोबोट का नाम था हार्लेन, जिसने अपने अंदर आए डिफेक्ट की वजह से अपने सिक्योरिटी सिस्टम को बाईपास कर लिया और अपना कंट्रोल पूरी तरह से अपने ऊपर पा लिया, जिसके बाद उसने बाकी सभी रोबोट के साथ भी बिल्कुल वैसा ही करा और उनके ऊपर भी अपना कंट्रोल पूरी तरह से कर लिया। और तब हम उसी न्यूज़ के जरिए जान पाते हैं कि आज हार्लेन ने आर्मी और नासा के काफ़ी सारे ड्रोन को अपने अंडर में कर कर इंसानों के ऊपर अटैक करवा दिया, जिस दौरान पचास हजार लोगों की जान चली गई। और जब से ह्यूमंस और रोबोट्स के बीच में लड़ाई चालू हुई है तब से लगभग 10 करोड़ लोग मारे जा चुके हैं। और उसी बीच में गवर्नमेंट ने फैसला करा था कि वो आईसीएन नाम के एक डिपार्टमेंट को बनाएगी जो कि ह्यूमंस को आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस से बचाएगा। आईसीएन डिपार्टमेंट के पास उस समय के सबसे आधुनिक हथियार मौजूद होते थे, जिनकी मदद से वो बड़े आराम से किसी भी रोबोट को ठिकाने लगा सकते थे। और उन्हीं हथियारों के दम पर आज आईसीएन वाले हार्लेन के मेन बेस के ऊपर अटैक कर देते हैं, जहां पर उन्होंने हार्लेन के काफी सारे साथियों को जान से मार दिया था। पर हार्लेन वहां से किसी तरह से निकल जाता है, पर वो सभी लोगों को धमकी देकर गया था कि वो एक दिन वापस जरूर आएगा। अब यहाँ पर से सीन सीधा 28 साल आगे जाता है, जहाँ पर हम लोग अमेरिका में देख पाते हैं कि यहाँ का इन्वायरमेंट काफ़ी ज़्यादा बदल गया है और यहाँ के लोग काफ़ी ज़्यादा एडवांस हो चुके हैं। तब आईसीएन वाले एक बिल्डिंग के सामने पहुंचते हैं, जहां पर जाने के बाद वो चुपचाप उस बिल्डिंग के अंदर घुस रहे थे, क्योंकि उस जगह पर हार्लेन का एक बहुत महत्वपूर्ण साथी था जिसका नाम था कैस्का। तब उस घर में घुसने के बाद वो लोग कैस्का के ऊपर काफ़ी ज़्यादा फायर करते हैं, पर हम लोग कैस्का को देख पाते हैं जो कि काफ़ी ज़्यादा ताकतवर था। वो तुरंत ही यहाँ पर मौजूद काफ़ी सारे सोल्जर को घायल कर देता है और यहाँ से भागने की कोशिश करने लगता है। लेकिन एट लास्ट हम लोग एक सोल्जर को देख पाते हैं जो कि अपने पास मौजूद एक आधुनिक हथियार की मदद से कैस्का को बहुत बुरी तरह से झटका देता है और उसे बाद में पकड़ लेता है। अब यहाँ पर से सीन आता है एटलस के ऊपर, जो कि एक बहुत कमाल की एनालिस्ट थी और आईसीएन में काम करा करती थी। वो आईसीएन के काफ़ी सारे डिफेंस प्रोजेक्ट को भी देखा करती थी और उनकी गलतियों को बताया करती थी। लेकिन एटलस ने अपना सोशल नेटवर्क पूरी तरह से ख़त्म करा हुआ था और वो किसी से भी बात नहीं करती थी। पर आज जब वो न्यूज़ में देखती है कि हार्लिन के राइट हैंड कास्का को पकड़ लिया गया है तो वो तुरंत ही कहीं पर जाने के लिए निकलने लगती है। तब यहाँ पर उससे आईसीएन का एक सोल्जर पिकअप करने के लिए आता है और उसके साथ बैठकर एटलस यहाँ पर से आईसीएन डिपार्टमेंट की तरफ निकल पड़ती है। वहीं हम लोग आईसीएन डिपार्टमेंट में जनरल को और साथ ही जैक को देख पाते हैं जो कि एक दूसरे से बातें कर रहे थे।
तब वहां पर हम लोग उन दोनों की बातों से जान पाते हैं कि असल में हार्लन के दिमाग में ज़रूर कुछ ना कुछ खुरापाती आइडिया पक रहा होगा और इसीलिए उसने कैस्का को अर्थ पर भेजा है ताकि वो यहाँ की इंफॉर्मेशन उसको पहुंचा सके। और इन्होंने कैस्का से सारी इन्फॉर्मेशन निकलवाने की कोशिश करी है, पर कैस्का ने इनको कोई भी इन्फॉर्मेशन नहीं दी और इसीलिए जनरल ने atlas को बुलाया है ताकि atlas अपने तरीके से कैस्का से सारी इन्फॉर्मेशन निकलवा सके, क्योंकि उसे हार्लन के बारे में भी बहुत ज़्यादा जानकारी थी। अब वैसे तो जैक इस मिशन में atlas की मौजूदगी से सहमत नहीं था, पर उसके पास कोई और रास्ता ना होने की वजह से उसे atlas के साथ काम करने के लिए मानना पड़ता है। तब atlas का मेन मिशन यही था कि वो कैस्का को टॉर्चर करती हुई किसी भी तरह से उससे हार्लन का पता निकलवा ले, जिसके बाद आईसीएन डिपार्टमेंट उस जगह पर जाकर हार्लन को पकड़ लेगा और सारी चीजें बंद करवा देगा। लेकिन इस काम को करने के लिए भी atlas के पास बहुत कम समय था, क्योंकि कुछ समय बाद कैस्का पूरी तरह से बर्बाद हो जाता, क्योंकि उसने अपना सेल्फ डिस्ट्रक्शन मोड पहले ही चालू कर दिया था। तब atlas तुरंत ही कैस्का के पास जाती है और उससे हार्लन के पते के बारे में पूछने लगती है, पर पहले तो कैस्का उसे कुछ भी नहीं बताता और उसका मजाक बनाते रहता है। पर atlas को जब गुस्सा आता है तो वो तुरंत ही कैस्का को टॉर्चर करना चालू कर देती है और बाद में जाकर उसे कैस्का से पता चलता है कि असल में हार्लन एंड्रोमेडा गैलेक्सी में छुपा हुआ है, जिसके तुरंत बाद ये atlas कैस्का को पूरी तरह से डिसमेंटल कर देती है। और अब जब इस बारे में जनरल और जैक को पता चलता है कि atlas ने हार्लन के पते के बारे में पता लगा लिया है, तो वो दोनों तुरंत ही अपने आगे के मिशन को अंजाम देने में लग जाते हैं। फिर बाद में जब atlas और जनरल एक दूसरे से बातें कर रहे होते हैं, तब उन दोनों की बातों से हम लोग जान पाते हैं कि असल में atlas की फैमिली का हार्लन के साथ कोई ना कोई कनेक्शन जरूर है और इसीलिए atlas चाहती थी कि वो खुद भी इस मिशन पर एंड्रोमेडा गैलेक्सी में जाए ताकि वो हार्लन को अपनी आंखों से मरते हुए देख सके। तब जनरल कुछ सोचने लग गया था। उतने में ही वहां पर जैक भी आ जाता है, जिसने अपना एक और मिशन बना रखा था ताकि वो पता कर सके कि हार्लन ने अपने सिक्योरिटी सिस्टम को बाईपास कैसे करा था। तब यहाँ पर atlas जैक को बताती है कि वो भी उसके साथ एंड्रोमेडा गैलेक्सी पर जाना चाहती है, जिस पर पहले तो जैक साफ इनकार कर देता है क्योंकि वो किसी भी हालत में atlas को अपने साथ लेकर नहीं जाना चाहता था। तब जैक यहाँ पर atlas को अपने साथ अपने वेयर हाउस में लेकर जाता है, जहाँ पर उसने काफी सारे रोबोट्स को बनाकर रखा हुआ था, जो कि कुछ सूट्स की तरह थे जिनके अंदर इंसान जाकर बड़े आराम से उन्हें कंट्रोल कर सकता था और बाकी सभी रोबोट्स को हरा सकता था। और उन सूट्स की खास बात यही थी कि उन्हें न्यूरल लिंक से भी कंट्रोल करा जा सकता था, जिसका आविष्कार किसी और ने नहीं बल्कि atlas की मां वेल ने ही करा था। और अब जाकर हमें पता चलता है कि atlas की मां वेल की मौत का जिम्मेदार कोई और नहीं बल्कि हार्लन था, और इसीलिए atlas उससे बहुत ज़्यादा नफरत करती थी और चाहती थी कि हार्लन उसकी आंखों के सामने ही मरे। लेकिन जब से atlas ने देखा था कि हार्लन जैसा रोबोट भी आउट ऑफ कंट्रोल हो सकता है, उसके बाद से उसे किसी भी तरह के रोबोट और सूट्स पर भरोसा नहीं था, क्योंकि उसके हिसाब से किसी भी सूट को कभी भी हैक करा जा सकता था। और साथ ही न्यूरल लिंक के दौरान ये प्रॉब्लम होती थी कि इंसानों की सारी मेमोरीज रोबोट के अंदर फीड कर दी जाती थी ताकि रोबोट उन्हें और ज़्यादा अच्छे से समझ सके। और इसीलिए ही जैक जब atlas को अपने मेन रोबोट जोई को दिखाता है तो atlas को वो रोबोट बिल्कुल भी पसंद नहीं आता।
तब atlas एक बार वापस से जैक से बोलती है कि वो इस मिशन पर जाना चाहती है और इस बार जैक भी मान जाता है क्योंकि वो जानता था कि अगर atlas इनके साथ जाएगी तो इनके साथ जो भी रोबोट्स रहेंगे उनका हैक होने का खतरा बहुत ज़्यादा कम रहेगा। फिर जब इन लोगों की स्पेसशिप एंड्रोमेडा गैलेक्सी में जाने के लिए निकल रही थी, तब हम लोग अर्थ के चारों तरफ एक प्रोटेक्टिव कवच को देख पाते हैं और ये बिल्कुल वैसा ही कवच था जो कि एवेंजर्स की टीम में आयरन मैन अर्थ के ऊपर बनाना चाहता था। खैर अभी के समय पर आउटर स्पेस में जाने से पहले इनकी वहां पर एक बहुत तगड़ी चेकिंग होती है, जिसके बाद ही इन्हें आउटर स्पेस में जाने की परमिशन मिलती है। आगे जब ये लोग एंड्रोमेडा गैलेक्सी की तरफ बढ़ रहे थे तो उस दौरान हम लोग atlas को उसके कैबिन में देख पाते हैं जो कि अपनी कुछ पुरानी फोटोज को देख रही थी, जिसमें हम लोग हार्लन को भी उसकी माँ और उसके साथ देख पाते हैं। और तब जाकर हम लोग जान पाते हैं कि असल में वेल ने ही हार्लन को खरीदा था ताकि वो एज अ सर्वेंट उसे अपने घर में रख सके। फिर बाद में atlas वेल की कुछ रिकॉर्डिंग को भी देखती है जिसमें वेल अपने न्यूरल लिंक के एक्सपेरिमेंट के बारे में बता रही थी और उसका मानना ये था कि न्यूरल लिंक के थ्रू कोई भी इंसान किसी भी रोबोट से कनेक्ट हो सकता है, जिसके बाद वो उस रोबोट की एबिलिटीज़ को यूज़ कर सकता था, जिससे किसी भी इंसान के किसी भी रोबोट से कनेक्ट होने के बाद इंसान अपनी मर्जी के मुताबिक उस रोबोट के शरीर को कंट्रोल कर सकता था, जिससे उसकी पावर बढ़ जाती और उसके मेन शरीर को कोई भी हार्म नहीं पहुंचता। वेल अभी के टाइम पर ये लोग एंड्रोमेडा गैलेक्सी में पहुंचने वाले थे, जहां पर जाने से पहले atlas सभी सोल्जर के सामने जाती है और सबसे पहले उन्हें अपना न्यूरल लिंक उतारने को बोलती है। और ऐसा atlas ने इसीलिए करा था क्योंकि कहीं ना कहीं न्यूरल लिंक से कनेक्ट होने के बाद इंसान अपने रोबोट से 24 घंटे कनेक्ट रहते हैं और वो जो भी देखते और सुनते हैं उस सब की जानकारी उनके रोबोट के पास भी चली जाती है। और ताकि आगे चलकर ये जानकारी इन्हीं लोगों के लिए हार्मफुल साबित ना हो, इसीलिए ही atlas ने यहाँ पर सभी सोल्जर का न्यूरल लिंक उतरवा दिया था। तब atlas यहाँ पर सभी सोल्जर को एंड्रोमेडा गैलेक्सी के बारे में बताती है और उसने काफ़ी सारी इन्फॉर्मेशन हार्लन के बारे में भी सभी सोल्जर को दे दी थी। और अब वो सारी बातें जानने के बाद सभी सोल्जर डिसाइड करते हैं कि वो किसी भी हालत में हार्लन को पकड़ कर रहेंगे ताकि वो ह्यूमन सिविलाइजेशन को बचा सकें। अब ये लोग भी अपनी मंजिल के पास पहुंचने वाले थे, इसीलिए सभी सोल्जर तुरंत ही अपने रोबोट्स में बैठने के लिए निकल जाते हैं और उसी दौरान हम लोग atlas को देखते हैं जो कि जैक के पास जाकर उससे बातें करने लगती है। उसे अभी भी कहीं ना कहीं डर लग रहा था कि ऐसी लड़ाई के दौरान में इन रोबोट्स का इस्तेमाल करना चाहिए या फिर नहीं। पहले तो जैक उसे समझाने की कोशिश करता है और उसके बाद खुद ही अपने रोबोट में जाकर बैठ जाता है। अब वो अपने रोबोट में जाकर बैठा ही था कि तभी अचानक से ही हम लोग देख पाते हैं कि एंड्रोमेडा गैलेक्सी की तरफ से काफ़ी सारे दुश्मन रोबोट्स आते हैं जो कि इनके बैटलशिप के ऊपर तुरंत ही अटैक करना चालू कर देते हैं, जिस दौरान पूरी बैटलशिप पूरी तरह से बर्बाद हो चुकी थी। तब atlas की जान बचाने के लिए जैक उसे तुरंत ही एक सूट में बिठा देता है ताकि atlas न्यूरल लिंक के थ्रू उस सूट से कनेक्ट हो जाए, जिसके बाद वो अपनी जान को बहुत आराम से बचा सकती थी। लेकिन atlas को ये बात बहुत अच्छे से पता थी कि अगर वो न्यूरल लिंक के थ्रू किसी भी रोबोट से कनेक्ट करेगी तो उसकी सारी मेमोरीज उस रोबोट के अंदर चली जाएंगी, इसीलिए वो किसी भी तरह के रोबोट से कनेक्ट नहीं करना चाहती थी।
तब बैटलशिप के पूरी तरह से डिस्ट्रॉय होने के बाद सभी रोबोट जमीन की तरफ गिरने लगते हैं और उसी दौरान हम लोग बाकी सभी दुश्मन रोबोट्स को भी देख पाते हैं जो कि उन सभी रोबोट्स के ऊपर लगातार अटैक कर रहे थे। और तब हम लोग atlas के रोबोट को भी देखते हैं जिससे atlas किसी भी हालत में कनेक्ट नहीं करने वाली थी। तब उसका रोबोट जमीन से जाकर टकराता है, जिस दौरान atlas के भी काफी ज्यादा चोट आ गई थी। जिसके थोड़ी देर बाद जब atlas को होश आता है तो वो अपने बाकी सभी टीम मेंबर से कांटेक्ट करने की कोशिश करने लगती है, पर किसी की भी तरफ से उसे कोई भी रिस्पॉन्स नहीं आ रहा था। तब atlas तुरंत ही अपने रोबोट को चालू कर देती है जो कि अपनी मर्जी से ही चलने वाला था। तब वो रोबोट को कमांड देती है कि वो उसे रेस्क्यू पॉड के पास लेकर जाए और रोबोट भी उछलते हुए वहां पर जाने लगता है। और क्योंकि इससे दुश्मनों की नज़र atlas के ऊपर पड़ सकती थी, इसीलिए वो तुरंत ही रोबोट को रोकने को बोलती है और अपना रेटिना स्कैन उससे करवाती है, जिससे रोबोट का कुछ परसेंट हिस्सा अब atlas के कंट्रोल में आ गया था। जिसके बाद सूट में बैठकर ही चलते हुए atlas रेस्क्यू पॉड की तरफ जाने लगती है, जहां पर रास्ते में वो सूट से उसमें लगे हथियार के बारे में भी पूछती है और उसे पता चलता है कि सूट के अंदर एक आयन बॉम्ब भी लगा हुआ है, जो कि उस सूट का सबसे ज्यादा खतरनाक हथियार था। और सूट यहाँ पर atlas को इंस्ट्रक्ट भी करता है कि वो उस हथियार को सिर्फ तभी यूज करे जब उसे बहुत ज्यादा जरूरत हो, जिस पर atlas भी मान जाती है। तब सूट यहाँ पर atlas को अपना नाम बताता है जो कि स्मिथ था, और उसका नाम जानने के बाद atlas को काफ़ी ज़्यादा खुशी होती है, जिसके बाद वो सूट के साथ ही आगे बढ़ने लगती है। तब वो बढ़ते हुए ही उस जगह पर पहुंच गई थी जहां पर उसके बाकी सभी साथियों ने लैंड करा था, लेकिन वहां पर अब कोई भी जिंदा नहीं था क्योंकि हार्लिन के बाकी सभी साथी पहले ही वहां पर पहुंच गए थे, जिन्होंने atlas के सभी साथियों को जान से मार दिया था। जो चीज जानने के बाद atlas को यहाँ पर बहुत ज्यादा बुरा लगता है और वो जोर जोर से रोने लगती है। लेकिन ये वक्त शोक मनाने का नहीं था। atlas तुरंत ही अपने मरे हुए साथियों के सभी नेम टैग को कलेक्ट कर लेती है ताकि जब भी वो अर्थ पर वापस जाए तो वो सभी लोगों को बता सके कि किस किस सोल्जर ने अपने आप को शहीद कर दिया, ताकि वो ह्यूमन सिविलाइजेशन को बचा सकें। तभी उसकी नज़र जैक के रोबोट जोई पर पड़ती है, जिसे देखने के बाद वो तुरंत ही उसके पास जाती है, पर उसके अंदर जैक की लाश नहीं थी। इसका मतलब यही था कि हार्लिन के साथी जैक को पकड़कर अपने साथ लेकर चले गए थे, जो देखने के बाद atlas काफी ज्यादा परेशान हो गई थी। लेकिन तभी उसकी थोड़ी दूर पर कैस्का के ऊपर नजर पड़ती है, जिसे हार्लिन ने वापस से बना लिया था ताकि वो उसकी मदद से अपने बाकी सभी प्लान को एग्जीक्यूट कर सके। तभी कास्का के साथियों की नजर भी atlas के ऊपर पड़ जाती है और वो तुरंत ही उसके ऊपर फायर करना चालू कर देते हैं। तब atlas भी तुरंत ही स्मिथ में बैठती हुई वहां से भागने लगती है और आगे जाकर एक तूफान में फंस जाती है। और जब वो तूफान से बाहर आती है तब तक कैस्का के साथियों ने उसे पूरी तरह से घेर लिया था और वो उसको जान से मारने ही वाले थे कि तभी अचानक से ही atlas के दिमाग में एक आइडिया आता है और वो स्मिथ से तुरंत ही आयन बॉम्ब को एक्टिवेट करने को बोलती है।
तब स्मिथ भी उसकी बात को मान जाता है। फिर जैसे ही वो आयन बॉम्ब को फायर करता है, वैसे ही वहां पर मौजूद सभी रोबोट्स मारे जाते हैं। पर उतने में ही वहां पर कैस्का भी पहुंच गया था, जो कि अब atlas को जान से मारना चाहता था। लेकिन वो उनको जान से मार पाता कि तभी अचानक से ही जमीन धंस जाती है, जिसके अंदर atlas और स्मिथ गिर गए थे। पर हम लोग कैस्का को देखते हैं जो कि ऊपर ही रह जाता है। तब इतनी ऊंचाई से नीचे गिरने की वजह से atlas का पैर फ्रैक्चर हो गया था। तब स्मिथ उसका इलाज करता है और उस जगह पर एक मेटल प्लेट लगा देता है। साथ ही यहाँ पर atlas को अब चिंता होने लगी थी कि वो जिंदा अर्थ पर वापस जा भी पाएगी या फिर नहीं। तब स्मिथ यहाँ पर atlas को वापस से सिंक होने को बोलने लगता है, क्योंकि कहीं ना कहीं जब तक ये दोनों अलग रहते तब तक इन दोनों के ऊपर ही खतरा बना रहता। और क्योंकि इस बात को atlas भी अब तक समझ चुकी थी, इसलिए इस बार वो सिंक होने के लिए मान जाती है। पर अभी भी वो पूरी तरह से सिंक होने के लिए नहीं मानी थी। वो स्मिथ को ऑर्डर देती है कि वो किसी भी हालत में उसके दिमाग के साथ छेड़छाड़ करने की कोशिश ना करे, जिस पर स्मिथ भी मान जाता है। वहीं अब तक हार्लेन को भी इस बात की खबर लग चुकी थी कि इस मिशन के दौरान atlas भी यहाँ पर आई है। जो चीज़ जानने के बाद हार्लेन को सोचने लगता है और तुरंत ही यहाँ पर से जैक के पास चला जाता है। तो हार्लेन यहाँ पर जैक को बहुत बुरी तरह से टॉर्चर कर रहा था और उससे पूछ रहा था कि आखिरकार वो यहाँ पर क्यों आए हैं, पर जैक यहाँ पर उसे अपने किसी भी प्लान के बारे में नहीं बता रहा होता। वहीं स्मिथ के साथ सिंक होने के लिए atlas ने स्मिथ को अपने दिमाग का कुछ परसेंट डेटा दे दिया था, जिसको देखने के बाद स्मिथ को भी इस बात का पता चल जाता है कि पहले के टाइम पर हार्लेन atlas के घर में ही सर्वेंट का काम करा करता था। अब इन सभी चीज़ों को जानने के बाद स्मिथ atlas के साथ 40% तक सिंक हो चुका था, पर अभी भी 60% सिंक होना बाकी था, जिसके लिए atlas अभी मना कर देती है क्योंकि उसके लिए अभी 40% कंट्रोल काफ़ी था। उसके बाद ये दोनों वापस से रेस्क्यू पोर्ट की तरफ जमीन के अंदर से ही बढ़ने लगते हैं, क्योंकि अगर ये लोग ऊपर की तरफ जाते तो ऊपर अभी भी हार्लेन के सिपाही इनका इंतजार कर रहे होते। साथ ही अब तक स्मिथ के अंदर भी सिर्फ 14 घंटे का ही बैटरी लाइफ बाकी था। जो चीज जानने के बाद atlas जल्दी जल्दी आगे बढ़ना चालू कर देती है और उसके बाद उस गुफा से बाहर निकल जाती है। बाहर आने के बाद वो एक रेगिस्तान टाइप एरिया में आ गई थी, जहां पर आने के बाद उसे काफी ज्यादा अच्छा लगता है क्योंकि वहां पर चट्टानों के ऊपर काफी अजीब तरह के डिजाइन बने हुए थे। साथ ही वहां पर कुछ पौधे भी उगे हुए थे, जिन्हें देखने के बाद atlas उनको प्लांटी नाम दे देती है। पर उसी दौरान हम लोग कैस्का को भी देख पाते हैं, जो कि स्मिथ और atlas का पीछा करते हुए उसी गुफा के अंदर से आ रहा था जहां पर से अभी ये दोनों बाहर निकले थे। पर यहाँ पर स्मिथ भी इस बात को पहले से जानता था कि कैस्का उनके पीछे आएगा, इसीलिए उसने उस गुफा के अंदर काफी सारे बॉम्ब को लगा दिया था। और अब कैस्का के वहां पर पहुंचते ही स्मिथ तुरंत ही उन बॉम्ब को ब्लास्ट कर देता है, जिससे कैस्का के चीतड़े उड़ गए थे। जिसके बाद atlas और साथ ही स्मिथ दोनों ही उस जगह पर जाते हैं जहां पर कैस्का की डेड बॉडी पड़ी हुई थी। तब वहां पर जाने के बाद atlas देखती है कि कैस्का का पूरा शरीर तो डिस्ट्रॉय हो गया है, पर उसका सर अभी भी डिस्ट्रॉय नहीं हुआ था, जो देखने के बाद atlas तुरंत ही उसके सर को क्रश कर देती है।
तभी उसे उसके सर के अंदर से एक ट्रांसमीटर भी मिल जाता है, जिससे उसे हार्लेन की लोकेशन के बारे में पता चल गया था। और ये जानने के बाद तुरंत ही एटलस डिसाइड करती है कि वो हार्लेन की लोकेशन पर जाएगी ताकि वो उससे जैक के बारे में पता कर सके। तो पहले तो स्मिथ वहां पर जाने से मना करने लगता है क्योंकि उसकी बैटरी बहुत ज़्यादा कम बची थी और अगर वहां पर जाने के बाद वो शट डाउन हो जाता तो एटलस वहां पर अकेले ही फंस जाती। लेकिन एटलस अभी उसे वहां पर चलने को बोलती है, जिस पर स्मिथ भी मान जाता है और वो दोनों हार्लेन के बेस की तरफ जाने लगते हैं। जहां पर पहुंचने के बाद एटलस देखती है कि इनका तबाह हुआ बैटलशिप भी वहीं पर रखा हुआ था, साथ ही वहां पर वो बॉम्ब भी रखा हुआ था जिसकी मदद से वो हार्लेन के पूरे बेस को पूरी तरह से बर्बाद करने वाले थे। वहीं हम लोग अर्थ पर जनरल को देख पाते हैं, जिन्हें भी इसी बात की चिंता हो रही थी कि कहीं हार्लेन ने इनके बैटलशिप में रखे उस बॉम्ब को अपने कब्जे में ना कर लिया हो, क्योंकि उस बॉम्ब में इतनी पावर थी कि वो एक बारी में पूरे अर्थ के आधे हिस्से को उड़ा सकता था। आगे जब एटलास हार्लेन के बेस में छानबीन करने की कोशिश कर रही थी, तभी अचानक से ही स्मिथ जमीन पर गिर जाता है, जिससे एटलस को भी काफी ज्यादा चोट आई थी। तब उसे लगता है कि कहीं ना कहीं स्मिथ को किसी ने हैक कर लिया है, लेकिन असल में ऐसा इसलिए हुआ था क्योंकि स्मिथ की बैटरी खत्म हो गई थी। तभी वहां पर हार्लिन के आदमी पहुंच जाती हैं, जो कि एटलस को अपने कब्जे में लेकर हार्लिन के सामने लेकर चले जाते हैं। और फिर जब एटलस और हार्लिन एक दूसरे से बात करते हैं तो हम लोग उनकी बातों से जान पाते हैं कि असल में हार्लिन अर्थ की आधी पॉपुलेशन को मिटाना चाहता है ताकि बचे हुए ह्यूमन अच्छे से तरक्की कर पाएं, क्योंकि हार्लिन के हिसाब से लगातार ह्यूमन अगर ऐसे ही तरक्की करते रहते तो वो जल्दी ही पूरी तरह से ह्यूमन सिविलाइजेशन को बर्बाद कर देते। साथ ही ये सारा का सारा प्लान हार्लेन का ही था, जिसके चलते आईसीएन वाले इसकी लोकेशन के बारे में पता लगाकर एंड्रोमेडा गैलेक्सी तक पहुंच पाए, क्योंकि हार्लेन इस बात को बहुत अच्छे से जानता था कि आईसीएन वाले इसको मारने के लिए एक बहुत खतरनाक बॉम्ब को लेकर आएंगे और हार्लेन भी किसी भी हालत में उस बॉम्ब को हासिल करना चाहता था ताकि वो एक ही बारी में अर्थ की आधी पॉपुलेशन को खत्म कर सके। और तब वो एटलस को टॉर्चर करते हुए उससे उस कोड के बारे में पूछने लगता है जिसकी मदद से उस बॉम्ब को एक्टिवेट करा जा सकता था, पर एटलस यहाँ पर उसे कुछ भी नहीं बताती, जिससे थक हार कर हार्लन थोड़ी देर के लिए यहाँ से चला जाता है। और यहाँ पर हम लोग जैक को भी देख पाते हैं जिसे एटलस के बगल में ही बांधा गया था। तब जैक यहाँ पर एटलस से तुरंत ही स्मिथ के बारे में पूछने लगता है। तब यहाँ पर एटलस उसे बताती है कि स्मिथ की बैटरी पूरी तरह से डाउन हो गई है और साथ ही इसके ल्यूनर लिंक की बैटरी भी पूरी तरह से डाउन हो चुकी है। तब जैक यहाँ पर तुरंत ही अपने न्यूरोलिंक को निकालकर एटलस को देता है ताकि वो स्मिथ को यहाँ पर बुला सके, पर जैसे ही एटलस स्मिथ को बुलाने का ट्राई करती है तब जाकर उसे पता चलता है कि उसे यहाँ पर स्मिथ को बुलाने के लिए उसके साथ पहले हंड्रेड परसेंट सिंक होना पड़ेगा। लेकिन एटलस के दिमाग में अभी भी कुछ ऐसी मेमोरीज थी जिसको वो किसी को भी नहीं बताना चाहती थी, पर क्योंकि अभी के टाइम पर ऐसी सिचुएशन नहीं थी कि वो अपनी मेमोरीज को छुपा सके, इसीलिए वो इस चीज़ के लिए मान जाती।
जिसके साथ ही ये सीन यहाँ पर से पास्ट में चला जाता है, जहाँ पर हम लोग हार्लेन को देख पाते हैं जो कि वेल के सामने खड़ा हुआ था और उस समय पर atlas भी बिल्कुल छोटी ही थी। और क्योंकि वेल को टेक्नोलॉजी से बहुत ज़्यादा प्यार था, इसीलिए हार्लेन के घर में आ जाने के बाद उसने atlas के ऊपर ध्यान देना बिल्कुल बंद कर दिया था, जो चीज़ atlas को बिल्कुल भी पसंद नहीं आती और वो वेल के एक प्रोजेक्ट को बिगाड़ने के बारे में सोचने लगती है। और वो प्रोजेक्ट कोई और नहीं बल्कि न्यूरोलिंक का ही प्रोजेक्ट था। तब atlas यहाँ पर न्यूरोलिंक के प्रोटोटाइप से खेलने लगती है और उसे अपने कान में लगाती हुई तुरंत ही हार्लेन के साथ कनेक्ट कर जाती है। पर क्योंकि उसका दिमाग अभी भी एक बच्ची का ही था, इसीलिए हार्लेन को उस समय पर अपने सिक्योरिटी को तोड़ना बहुत ज़्यादा आसान हो जाता है, जिसके बाद ही वो अपनी सिक्योरिटी को तोड़कर तुरंत ही इस प्लान को एग्जीक्यूट करने में लग जाता है, जिससे वो आधी पॉपुलेशन को खत्म कर सके। और इसका मतलब यही था कि दुनिया में जो भी चालू हुआ था वो कहीं ना कहीं atlas की वजह से ही चालू हुआ था, जिसके बाद हार्लेन ने वेल को भी जान से मार दिया और पूरी दुनिया में कोहराम मचा दिया। अब ये सारी बातें जानने के बाद इसमें तुरंत ही atlas से बातें करते हुए इसे समझाने की कोशिश करने लगता है कि इसमें उसकी कोई भी गलती नहीं थी। हार्लेन ने अपनी मर्जी से बुरा रोबोट बनने का फैसला करा था, जिसके बाद ही उसने बाकी सभी ह्यूमंस को जान से मारा। तब वो ह्यूमंस को बचाने के लिए atlas से एक बार उसके ऊपर भरोसा करने को बोलता है और atlas भी रोते हुए इस चीज के लिए मान जाती है, जिसके बाद वो अब स्मिथ से हंड्रेड परसेंट सिंक हो चुकी थी। तब स्मिथ तुरंत ही atlas के पास जाकर उसे फ्री कर देता है। तब फ्री होने के बाद atlas की नज़र पास में पड़े कुछ जोई के पुर्जों पर पड़ती है, जो कि असल में किसी तरह के हथियार थे, जो देखने के बाद atlas तुरंत ही उन सभी हथियारों को स्मिथ के अंदर फिट कर देती है। और अब स्मिथ के चार हाथ हो गए थे, जिसके बाद atlas और स्मिथ तुरंत ही हार्लेन की पूरी टीम से लड़ाई करने लगते हैं, जिस दौरान वो उस पूरी टीम को बहुत बुरी तरह से मारते हैं और पहुंच जाते हैं सीधा हार्लेन के सामने, जिसने उस बॉम्ब को हैक कर कर उसे अर्थ की तरफ रवाना कर दिया था। पर उसी दौरान वहां पर atlas पहुंच जाती है, जो कि तुरंत ही उसके बैटलशिप के ऊपर अटैक करती हुई उसे तबाह कर देती है। अब ये सब देखने के बाद हार्लेन को बहुत ज्यादा गुस्सा आई थी और वो तुरंत ही स्मिथ के ऊपर अटैक करना चालू कर देता है। पर यहाँ पर हम लोग स्मिथ को देख पाते हैं जिसके अंदर atlas बैठी हुई थी। वो किसी तरह से हार्लेन के मूव्स को समझने का ट्राई करती है और उसके बाद हार्लेन को एक दो भी पछाड़ दे देती है। साथ ही उसने हार्लेन का एक हाथ भी तोड़ दिया था ताकि वो स्मिथ के ऊपर अब अटैक ना कर पाए। पर उसी वक्त हम लोग देख पाते हैं कि हार्लेन का हाथ वापस से उससे जुड़ जाता है और वो स्मिथ के ऊपर अटैक करना चालू कर देता है। साथ ही अब हार्लेन ने स्मिथ को इलेक्ट्रिक शॉक देना भी चालू कर दिया था, जिससे अंदर बैठी atlas बेहोश हो जाती है और हम लोग स्मिथ को देख पाते हैं जो कि atlas को बचाते हुए किसी तरह से हार्लेन से लड़ाई कर रहा था। तब वो हार्लेन को पकड़ लेता है और हार्लेन के पास भी एक और हथियार था जिसकी मदद से वो स्मिथ को एक बारी में खत्म कर सकता था। पर उसी वक्त हम लोग देख पाते हैं कि atlas उठ जाती है और तुरंत ही हार्लेन के ऊपर अटैक करती हुई उसे डिसमेंटल कर देती है।
पर उसी दौरान हम लोग स्मिथ को देख पाते हैं जो कि इस लड़ाई में बहुत ज़्यादा घायल हो गया था, जिसके चलते उसकी बैटरी पूरी तरह से ख़राब हो जाती है और वो शट डाउन हो जाता है। और ये सब देखने के बाद एटलस बहुत ज़्यादा इमोशनल होते हुए रोने लगती है, जिसके अगले दिन हम लोग आईसीएन वालों को देख पाते हैं जो कि एंड्रोमेडा गैलेक्सी पर आने के बाद एटलस को अपने साथ अर्थ पर वापस लेकर चले जाते हैं। फिर अर्थ पर जाने के बाद कुछ दिन और बीत जाते हैं और जब एटलस पूरी तरह से सही हो जाती है तो जनरल उससे मिलने के लिए आते हैं और उसे स्मिथ की तरफ से एक गिफ्ट देते हैं, जो असल में वही प्लांट था जिनको इन दोनों ने एंड्रोमेडा गैलेक्सी में देखा था, जिसको देखने के बाद वो बहुत ज़्यादा इमोशनल हो गई थी। तब जनरल उसका शुक्रिया करता है क्योंकि उसकी वजह से एक बहुत बड़ी मुसीबत टल गई थी, जिसके बाद यहाँ पर एटलस तुरंत ही वेयर हाउस में चली जाती है, जहाँ पर जाने के बाद उसे पता चलता है कि जनरल ने एंड्रोमेडा गैलेक्सी से स्मिथ की बॉडी को भी मंगवा लिया था, जिसके बाद उन्होंने उसे पूरी तरह से सही कर दिया है और अब स्मिथ को देखने के बाद यहाँ पर एटलस को बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है। तब वो रोते हुए स्मिथ के अंदर जाकर बैठ जाती है, जिसके साथ ही ये मूवी यहीं पर खत्म होती है। तो उम्मीद है कि एक्सप्लेनेशन अच्छी लगी होगी। अगर एक्सप्लेनेशन अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना और बेल नोटिफिकेशन को ऑल पर सेलेक्ट करना और वीडियो को भी लाइक करना। मैं ऐसी ही और मजेदार एक्सप्लेनेशन वीडियोस लाता रहूंगा। खैर तब तक के लिए टाटा और गुड।